साथियों, स्री स्वामिनाराण गुरुकुल राजकोट की यात्रा के 75 वर्ष ऐसे कालखन में पूरे हो रहे हैं, जब देश अपनी आजादी के 75 वर्ष मना रहा है। यह सुखद संयोग तो है ही, सुखद सुयोग भी है। एक राश के रुप में भारत की आजाद भारत की जीवन यात्रा ऐसे सुयोगों से ही और हजारों साल की हमारी महान परंपरा भी ऐसे ही सुयोगों से ही गतिमान रही है। यह सुयोग है करमणता और कर्तव्य के सुयोग। यह सुयोग है संस्कृती और समर्पन के सुयोग। यह सुयोग है आध्यात्म और आधुनिक्ता के सुयोग। जब देश आजाध हुआ तो हमारे उपर यह जिम्मेदारी थी कि हम सिख्षा के खेत्र में भारत के प्राचिन वैभव और हमारा महान गवरों को पुनरजिवित करें। लेकिन गुलामी की मानसिक्ता के दबाव में सरकारे उद्धिशा में बड़ी नहीं। और कुछ बारतों में तो उल्टे पैर चली। और इन परिस्तियों में एक बार फिर हमारे संतों ने आचारियों ने देश के प्रती इस कर्तव्य को निभाने का बिड़ा उठाया। स्वामिनारा एंड गुरुकुल इसी स्वयोग का एक जीवंत उधारन है। आजहादी के तुरंत बात भारतिय मुल्यों और आदर्शों की निव पर इस आंदोलन को इस संसान को निर्मित किया गया। पुझ्य धर्म जीमन दाज्जी स्वामी जी का राजकोट गुरुकुल के लिए जो वीजन था। उसमा अध्यात्मा और आधुनिक्ता से लेकर संस्कृती और संस्कार तक सब कुछ समाहित था। आज वो विचार बूज वो विचार बीज एक विशाल वटवरुक्ष के रूप में हमारे सामने हैं। मैं गुजरात में आप सब के बीच में ही रहा हूँ। आगपी के बीच में पला बड़ा हूँ। और यह मेरा सोभाग रहा है कि मुझे इस वटवरुक्ष को आकार लेते हुए अपनी आँखों से टीप से देखने का सुवशन मिला है। इस गुरुकूल के मूल में भगवान स्वामिनारण की प्रेणा रही है। प्रवर्तनिया सद्विध्या भुवी यत सुकृतम महत अर्थात सत्विध्या का प्रसार। सुनसार का सबसे पवित्र, सबसे महत्वपुन कार्य है। यही तो ज्ञान और सिक्षा के प्रती भारत का वो सास्वत समर्पन है जिसने हमारी सभ्यता की नीव रखी है। इसी का प्रभाव है कि कभी राजकोट में केवल साथ विध्यारतियों के साथ प्रारंब हुए गुरुकुल विध्या प्रतिष्ठानम की आज देश विदेश में करीब 40 साखाएं हैं। हर वर्ष यहां हजारों की संख्या में विध्यारति आते हैं। पिछले 75 वर्षों में गुरुकुल ने छात्रों के मन मस्तिच को अच्छे विचारों और मुल्यों से सीचा है। ताकि उनका समग्र विकास हो सके। आज धात्म के ख्षेत्र में समर्पित विवाओं से लेकर इस्रों और बार्ख में वैज्यानिकों तक हम गुरुकुल परंपरा ने हर ख्षेत्र में देश की मेगहा को पोशित किया है। और गुरुकुल की एक विशेस्ता हम सब जानते हैं और आज के यूग में हर किसी को वो प्रभावित करती है। बहुत कम लोगों को मालूम है कि उस कठीन काल में भी और आज भी ये गुरुकुल एक ऐसा समस्तान है जो हर गरीब छात्र से शिक्षा के लिए एक दिन का केवल एक रुपिया फिस लेता है। इससे गरीब विद्यारतियों के लिए सिख्षा पाने का रास्ता आसान हो रहा है।